हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava bhargava classes के इस यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है छत्तीसगढ़ करंट अफेयर 1 जुलाई से 15 जुलाई 2021। तो हमारे जितने पहले के करंट अफेयर हैं वो सारे हम जो है वो करने वाले हैं, तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। और इस वीडियो का जो है पीडीएफ यदि आप लोगों को डाउन, डाउनलोड करना है तो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का ग्रुप का लिंक दिया गया है, तो उस लिंक से जाकर आप पहले टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको ये पीडीएफ जो है अवेलेबल हो जाएगा, तो डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आज के इस वीडियो में कौन-कौन से प्रश्न हैं। ठीक, तो पहला प्रश्न है इसके अंदर में, तो देखिए पहला प्रश्न जो हमने कल पूछा था उसका पहले आंसर देख लेते हैं। तो ये क्वेश्चन हमने कल पूछा था आप लोगों से कि कौन सा थाना परिसर में शुरू हुआ प्रदेश का पहला योग केंद्र। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा मुलमुला थाना। ठीक है, तो याद रखिएगा मुलमुला थाना में पहला जो है योग केंद्र जो है वो थाना परिसर में खोला गया। आज का जो पहला प्रश्न है वो है वजन त्योहार 2021 का शुभारंभ किसने किया। तो आप सभी को मालूम है कि वजन त्योहार छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है, इसका जो है शुभारंभ किया भूपेश बघेल ने, वर्चुअल शुभारंभ किया था इसका भूपेश बघेल ने। देखिए यहाँ पर इस पिक में दिया गया वजन त्योहार, ठीक है, 7 जुलाई से 16 जुलाई तक। ठीक, तो याद रखिएगा यहाँ पर थोड़ा सा इसके डेट को भी याद रखना है आपको कि वजन त्योहार का आयोजन महिला एवं बाल विकास विभाग के द्वारा 7 से 16 जुलाई 2021 तक आंगनबाड़ी केंद्रों पर किया जाएगा। वजन त्योहार का औपचारिक रूप से वर्चुअल शुभारंभ जो है वो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने किया। तो ये आपको नोट डाउन कर लेना है और याद रखना है। ठीक, वैसे भी आप पीडीएफ डाउनलोड करेंगे तो इसको जरूर से याद रखिएगा। ठीक है, दूसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। दूसरा प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ के ऐतिहासिक, धार्मिक एवं पुरातात्विक महत्व के पर्यटन स्थल जिसे हेरिटेज स्थल के रूप में बुद्धिस्ट थीम में विकसित किया जाएगा, तो वो कौन सी जगह है ये आपको बताना है। यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा सिरपुर। सिरपुर को जो है वो विकसित किया जाएगा। छत्तीसगढ़ के ऐतिहासिक, धार्मिक एवं पुरातात्विक महत्व के पर्यटन स्थल सिरपुर हेरिटेज स्थल के रूप में बुद्धिस्ट थीम में विकसित किया जाएगा। और इसमें कितने खर्च होंगे वो भी देख लीजिए, तो तीन चरणों में बासठ करोड़ छियानवे लाख रुपए जो है वो खर्च किए जाएंगे। ठीक है, तीसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। तीसरा प्रश्न बोल रहा है कि छत्तीसगढ़ के किस जिले को हाल ही में नक्सल मुक्त जिला जो है वो घोषित किया है। देखिए नक्सल मुक्त जिला जो है वो घोषित किया है, तो वो किया गया है बालोद को। किसको किया गया है? बालोद को नक्सल मुक्त जिला घोषित किया गया है। एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, याद रखिएगा। लंबे समय से जिले में नक्सली गतिविधियां नहीं होने की वजह से हाल ही में डीजीपी डीएम अवस्थी ने जिले को नक्सल प्रभावित जिले से मुक्त घोषित किया है। तो याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक, चौथे प्रश्न की तरफ चलते हैं। चौथा प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो छत्तीसगढ़ राज्य वित्त आयोग का अध्यक्ष जो है वो बनाया गया सर जीएस मिंज को। किसको बनाया गया है? सर जीएस मिंज को। इनको जो है वो छत्तीसगढ़ राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। तो छत्तीसगढ़ शासन के वित्त विभाग मंत्रालय द्वारा चतुर्थ राज्य वित्त आयोग के गठन की अधिसूचना जो है वो जारी कर दी गई। सर जीएस मिंज राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष होंगे। छत्तीसगढ़ वित्त विभाग मंत्रालय द्वारा चतुर्थ राज्य वित्त आयोग का गठन संविधान के 243 झ के खंड एक सहपठित तथा संशोधित छत्तीसगढ़ राज्य वित्त आयोग अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की धारा तीन के तहत किया गया है। ऐसे क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में इंपॉर्टेंट होते हैं, पूछ लिया जाता है इन सभी के बारे में, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद पांचवा प्रश्न है कि प्रतिष्ठित महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? यदि आप इनको पहचानते हो तो इसका आंसर आप आसानी से दे देंगे। तो प्रतिष्ठित महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2021 से किन्हें सम्मानित किया गया है? तो ये है आशा भोसले। आशा भोसले जी को जो है वो इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि उद्धव ठाकरे की अध्यक्षता में महाराष्ट्र भूषण चयन समिति ने सर्वसम्मति से प्रसिद्ध पार्श्व गायिका आशा भोसले को प्रतिष्ठित पुरस्कार के लिए चुना है। आशा भोसले को हिंदी सिनेमा में पार्श्व गायन के लिए जाना जाता है, तो इनको ये प्रतिष्ठित पुरस्कार जो है वो दिया गया है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो याद रखिएगा। रमेश बैस को किस राज्य का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो कौन से राज्य का राज्यपाल जो है वो रमेश बैस जी को जो है नियुक्त किया गया है? तो ये है झारखंड राज्य के नए राज्यपाल, कौन? रमेश बैस, ठीक है। तो याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चन बन सकता है। केंद्र सरकार ने मंत्रिमंडल विस्तार की सरगर्मियों के बीच कई राज्यों के राज्यपाल बदल दिए। रमेश बैस को झारखंड राज्य के राज्यपाल के रूप में स्थानांतरित किया गया है। इससे पहले रमेश बैस जो है वो त्रिपुरा के राज्यपाल थे, तो ये भी आपको याद रखना है कि इससे पहले ये कहाँ के राज्यपाल थे? तो ये त्रिपुरा के राज्यपाल थे और ये छत्तीसगढ़ से संबंधित है, इसलिए इनका नाम हमेशा आपको याद रखना है। और ये कहाँ के राज्यपाल हैं अभी हाल फिलहाल में? तो झारखंड के राज्यपाल हैं, ठीक है, याद रखिएगा इनका नाम क्या है? रमेश बैस। सातवां प्रश्न है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि भारत का सबसे बड़ा मानव निर्मित जंगल कहाँ बनाया जाएगा? देखिए मानव निर्मित जंगल की बात की जा रही है, तो मानव निर्मित जंगल जो है कि बहुत बड़ा होता है और ये जो है वो भारत का सबसे बड़ा मानव निर्मित जंगल जो है वो बनाए जाने की घोषणा की गई है। तो ये किया गया है दुर्ग जिले में, ठीक है। वो भी कहां पर, तो वो भी आपको याद रखना है कि दुर्ग में कहां पर। तो देश में पर्यावरण की मानव निर्मित सबसे बड़ी धरोहर दुर्ग जिले में बनने वाली है। नंदिनी की खाली पहाड़ी खदानों की जमीन जो है वो आठ सौ पचासी एकड़ क्षेत्र में यह प्रोजेक्ट जो है वो विकसित किया जा रहा है। लगभग तीन करोड़ रुपए की लागत से तीन सालों में यह प्रोजेक्ट को पूरी तरह से तैयार किया जाएगा। इसके लिए डीएफएम अथवा अन्य मदों से राशि ली गई है। पर्यावरण संरक्षण के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने निर्देश पर यह प्रोजेक्ट जो है वो तैयार किया गया है। यह प्रोजेक्ट देश दुनिया के सामने उदाहरण प्रस्तुत करेगा कि इस तरह से निष्प्रयोज्य माइंस एरिया को नेचुरल हैबिटेट के बड़े उदाहरण के रूप में बदला जा सकता है। तो ये खान खदान का नाम भी जो है वो आपको याद रखना है, नंदिनी, ठीक है।
आठवां प्रश्न है कि कृषि विज्ञान राष्ट्रीय प्रोत्साहन पुरस्कार 2020 से छत्तीसगढ़ के किस कृषि विज्ञान केंद्र को सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आईएमपी टिक कर लीजिएगा। जब भी ये पीडीएफ डाउनलोड करें तो इसमें ऐसे आईएमपी टिक कर लीजिएगा। तो ये जो है वो है कृषि विज्ञान केंद्र कोरिया। ये आप यहाँ पर फोटो में देख सकते हैं, कृषि विज्ञान केंद्र कोरिया को कृषि विज्ञान राष्ट्रीय प्रोत्साहन पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। देखिए, देश के 722 कृषि विज्ञान केंद्रों में वर्ष 2020 का सर्वश्रेष्ठ कृषि विज्ञान केंद्र का पुरस्कार जो है वो कृषि विज्ञान केंद्र कोरिया को प्राप्त हुआ है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली द्वारा आईसीएआर के 93वें स्थापना दिवस पर छत्तीसगढ़ शासन की महत्वाकांक्षी योजना नरवा, गरवा, घुरवा और बाड़ी के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय रायपुर के अंतर्गत संचालित कृषि विज्ञान केंद्र कोरिया को वर्ष 2020 पंडित दीनदयाल उपाध्याय कृषि विज्ञान राष्ट्रीय प्रोत्साहन पुरस्कार समारोह में तृतीय स्थान प्राप्त करने पर यह पुरस्कार जो है वो दिया गया है। तो आपको ये याद रखना है कि कृषि विज्ञान केंद्र कोरिया, ठीक है। नवा प्रश्न है, ये प्रश्न आप सभी को पहले भी मैंने करवाया हुआ है तो आप लोगों को याद होगा कि अंबिकापुर मेडिकल कॉलेज का नामांकन किसके नाम पर किया गया है। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये कौन है, तो राजमाता देवेंद्र कुमारी। तो इनके नाम पर जो है वो, सॉरी यहाँ पर स्वर्गीय आएगा, स्वर्गीय राजमाता देवेंद्र कुमारी, इनके नाम पर जो है वो क्या किया गया है, अंबिकापुर मेडिकल कॉलेज का नाम किया गया है। तो विधानसभा सत्र के पहले दिन मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने सरगुजा के लिए एक बड़ी घोषणा की। यह अंबिकापुर लोगों के लिए काफी खुशी की बात है। वर्तमान में मेडिकल कॉलेज का नाम अंबिकापुर मेडिकल कॉलेज था, इसे बदलते हुए राज माता देवेंद्र कुमारी सिंहदेव मेडिकल कॉलेज किए जाने की घोषणा की गई है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनकर निकलता है, तो याद रखिएगा। जितने भी क्वेश्चन यहाँ पर लिए जाते हैं वो सभी लगभग लगभग बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आप लोगों को ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। दसवां प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ सरकार ने मोटे अनाजों के लिए कौन सा मिशन की शुरुआत की है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी, आईएमपी टिक कर लीजिएगा, ठीक है। जब भी ये पीडीएफ डाउनलोड करें, पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको टेलीग्राम का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पहले कमेंट में मिल जाएगा, तो वहां से जाकर आप क्या करिएगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको ये पीडीएफ देखने के लिए मिल जाएगा, तो वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो इस मिशन का नाम है मिलेट मिशन। क्या मिले, क्या नाम है? तो मिलेट मिशन। छत्तीसगढ़ सरकार ने मोटे अनाजों के लिए कौन सी योजना शुरू की है? तो मिलेट मिशन की जो है वो शुरुआत की गई है। अब ये क्या है वो देख लीजिए। तो देखिए, हाल ही में छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा राज्य के वनांचल में उगाई जाने वाली कोदो कुटकी, जिसको मोटे अनाज कहा जाता है, और रागी फसल को प्रोत्साहन देने के लिए मिलेट मिशन की शुरुआत की गई है। मुख्यमंत्री की विशेष पहल पर कोदो कुटकी के लिए जहां समर्थन मूल्य घोषित किया गया है, वहीं राजीव गांधी किसान न्याय योजना में इन फसलों को शामिल करने के लिए इनपुट सब्सिडी देने का भी प्रावधान किया गया है। छत्तीसगढ़ सरकार ने कोदो कुटकी का समर्थन मूल्य न केवल तीन हजार रुपए प्रति क्विंटल घोषित किया है, तो आपको यह भी याद रखना है कि तीन हजार रुपए प्रति क्विंटल जो है वो कोदो कुटकी का समर्थन मूल्य जो है वो घोषित किया गया है, ठीक है।
ग्यारहवां प्रश्न है कि देश में सर्वाधिक महिला विधायक किस राज्य में है? तो इस प्रश्न का आंसर जो है वो आप लोगों को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है और आपको ये भी बताना है कि कितने हैं, ठीक है। आपको क्या बताना है कि देश में सर्वाधिक महिला विधायक किस राज्य में है और उस राज्य में कितनी संख्या है महिला विधायकों की। तो ये नीचे आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर जरूर बताना है। ये प्रश्न भी एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपके एग्जाम में, आगामी आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए अभी तो हम जो है हमारा करंट अफेयर छूट गया था, वीडियोस नहीं आ रहे थे, तो वो कवर कर रहे हैं। इसके बाद जल्द ही नए जो है करंट अफेयर भी स्टार्ट कर देंगे। और आपके जितने भी डाउट हैं, जैसे कि बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया है कि एग्जाम कब होने वाले हैं, तो देखिए ये एग्जाम कब होने वाले हैं ये तो आपको छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट और उसकी साइट्स पर भी जाकर पता चलेगा। जब वहां पर अपडेट होगा तो आपको वो पता चल जाएगा। जैसे व्यापम के जितने भी एग्जाम है तो वो CHHATTISGAD VYAPAM की साइट पर जो है वो अपडेट किया जाएगा। जैसे ही अपडेट होता है, यदि आप लोगों को नहीं मिल रहा तो मैं वीडियो के माध्यम से आप लोगों को जरूर सूचना दूंगा कि आपके एग्जाम जो है वो कब होंगे, ठीक है। जितने भी नोटिफिकेशन आएंगे उसकी सारी भी सूचना जो है वो आपको ये वीडियो के माध्यम से दे दी जाएगी। तो यदि आपको आज का वीडियो अच्छा लगे हो तो नीचे जो है वो लाइक का बटन दिया गया है तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।